दोस्तों, इस video में बात करने वाला हूँ किस तरह से आप yono sbi bank का जो है यहाँ पे पासबुक डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस video में मैं बात करने वाला हूँ कि yono sbi का जो पासबुक किस तरह से आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, यहाँ पे पूरा चीज़ यहाँ पे आप देख लेंगे। यहाँ जो आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ देख लीजिए, मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। video को पूरा लास्ट तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा, तभी यानी आप जो है इसको बड़े आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा ये पीडीएफ फाइल है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है bhupendra, आप देख रहे हैं gyandeep technical। दोस्तों, ये जानने के लिए और सीखने के लिए हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल कलर का नीचे बटन दिखेगा दोस्तों, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी हमारे चैनल पर video अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास चला जाए। तो यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे मेरा अकाउंट नंबर यहाँ पे शो कर रहा है, अकाउंट नाम यानी यहाँ शो कर रहा है। यहाँ पूरा चीज़ देख लीजिए, आपको अकाउंट नंबर यहाँ मेरा है। यहाँ ब्रांच का यानी किस स्टेट में आपका ब्रांच है, कहाँ पे ब्रांच आप यानी खुलवाए हैं दोस्तों, किस बैंक में आपका ब्रांच है, पूरा चीज़ यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा। यहाँ पे मेरा सी I F number यहाँ पे है, I F C C code यहाँ पे है और मर्चेंट कोड यानी यहाँ जो है पूरा चीज़ ये मेरा पासबुक है। और नीचे दोस्तों आपका यहाँ पे देख लीजिए कितना पैसा का आप ट्रांजैक्शन किया, यहाँ पे पूरा चीज़ आपको दिखा दिया जाएगा, कितना बैलेंस है आपका, पूरा चीज़ पासबुक के साथ आपको दिखा दिया जाएगा। तो video में लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उस भाई को भी पता चले। और दोस्तों इसमें बात ये नहीं, एक और मैं कहना चाहता हूँ कि yono sbi में जो है किसी तरह का आपको पासबुक नहीं दिया जाता है बैंक की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, आपको सिर्फ एटीएम दिया जाता है। एटीएम से आप नेट बैंकिंग के द्वारा, मोबाइल बैंकिंग के द्वारा जो है आप yono sbi में लॉगिन करके उसका इंटरनेट यानी कि जो है इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड बना के आप जो है इसका आनंद ले सकते हैं और अपना बैंक का खाता और बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो चलिए video को पूरा यानी कि देखते रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप ध्यान से समझते रहिएगा। मैं आपको इस video में पूरा बताने वाला हूं। तो इस पासबुक को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, तो चलिए सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, क्रोम ब्राउज़र को ओपन ज़रूर कर लें और इसी में यानी कि पूरा ये वर्क करेगा। तो चलिए हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। video में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा दोस्तों और video को लाइक ज़रूर कर दें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि जो भी हमारे चैनल पे video अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो नेट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में टाइप करना है sbi YONO या तो sbi bank, इस तरह से सर्च करना है। सर्च करने के बाद जो है हमारा इस तरह से आइकन खुलेगा। video में ध्यान से देखते रहिएगा, स्टेप जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ उस तरह से स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करते जाना है। तो यहाँ पे sbi search करने के बाद जो है दोस्तों नेट को ओपन कर लेना है। नेट को चलिए मैं खोल लिया हूँ और यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है sbi स्टेट बैंक भी लिख सकते हैं या तो sbi भी लिख सकते हैं। और इसका जो है इंटरफेस यहाँ पे बदल चुका है अभी दोस्तों, आज की डेट में ये अभी बदला है। इसके बारे में मैं अगला फ्यूचर में बताऊंगा, अगले video में बताऊंगा किस तरह से इसमें फ्यूचर ऐड किया गया है। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से पासबुक डाउनलोड किया जाता है। तो यहाँ पे अपना इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन कर लेंगे। अगर आपके पास यूज़र आईडी नहीं है तो video के नीचे आप कमेंट करें किस तरह से yonosbi का यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट किया जाता है, किस तरह से इंटरनेट बैंकिंग इसमें लॉगिन किया जाता है, पूरा चीज़ मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए, जिस भी भाई ने yonosbi bank में यानी कि जो अकाउंट खुलवाए हैं उसका पासबुक तो बैंक के तरफ से मिलता नहीं दोस्तों, एटीएम सिर्फ आता है घर पे और एटीएम के द्वारा इसमें लॉगिन किया जाता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि बिन एटीएम के द्वारा किस तरह से लॉगिन इसमें करना है। तो चलिए, यूज़र नेम जो भी आप बनाए हैं और यहाँ पे हम लॉगिन कर लेते हैं फटाफट। तो video को हम पॉज कर देते हैं, video में लास्ट तक जरूर बने रहिए। तो दोस्तों जैसे ही आप यानी कि जो yonosbi का यूज़र आईडी और पासवर्ड इसमें इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करेंगे दोस्तों, तो इस तरह से कुछ इसका जो है इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। तो ये जो है आपको थ्री डॉट पे यहाँ पे जो आपको दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे क्लिक करके जो है डेस्कटॉप मोड में आपको ओपन कर लेना है। डेस्कटॉप मोड में ओपन जैसे करेंगे तो हमारा यहाँ पे जो है इस तरह का नेट बैंकिंग खुल चुका है, जो कि लोडिंग ले रहा है दोस्तों। video में लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे मेरा यहाँ आ गया है प्रोफाइल और ये मेरा पासबुक यहाँ पे आ गया है। कितना रुपए इसमें जो है बैलेंस है यहाँ पे देख लीजिए, इसमें बैलेंस है इतना रुपए है। और यहाँ जो है दोस्तों हमारा कौन सा अकाउंट है यहाँ पे आपको दिखाई देता होगा, यहाँ पे देख लीजिए सेविंग अकाउंट ब्रांच का नाम यहाँ पे है दोस्तों, और यहाँ पे कितना पैसा है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इसको पासबुक डाउनलोड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करते जाना है, एक एक बात को ध्यान से आप देखेंगे दोस्तों। तो चलिए यहाँ से मैं डाटा को इस तरह से ऊपर वाले डाटा को क्लियर कर दें ताकि आपको भी समझ में आ जाए कि ये पासबुक डाउनलोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आपको खोल के मैं दिखाऊंगा। तो इस तरह से आने के बाद जो फर्स्ट है जैसे आप लॉगिन करेंगे तो इस तरह से इसका इंटरफेस पे आप पहुंच जाएंगे। तो आपको पासबुक डाउनलोड करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ जो आपको दिख रहा है सेविंग अकाउंट के यानी कि बगल में यहाँ जो है अकाउंट नंबर के इसी पे आपको टाइप करना है। जी हाँ दोस्तों, इसी पे आपको टच करना है दो बार। ऊपर में आप देख लेंगे यहाँ पे डाउनलोड होगा। आप ध्यान से देखते रहेंगे दोस्तों, तभी यानी जो है आपको विश्वास होगा कि ये पासबुक डाउनलोड हुआ कि नहीं हुआ। यहाँ पे आप देख लेंगे आइकन दिखाई देगा, तो यहाँ पे चलिए हम क्लिक कर लेते हैं और डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस तरह से हमारा आ जाएगा यहाँ पे इंटरफेस। और जैसे यहाँ पे इंटरफेस आएगा तो आपको इस तरह से स्क्रॉल करते जाना है। यहाँ पे जो भी आपका डिटेल होगा यहाँ पे आपको दिखा दिया जाएगा। और यहाँ पे आप मैसेज द्वारा यानी कि लेना चाहते हैं तो हम मैसेज द्वारा नहीं लेना चाहते हैं, हम पासबुक पे क्लिक करेंगे। यहाँ जो आपको दिखता होगा दोस्तों, आप ध्यान से देख लें, यहाँ जो है आपको हम कलर करके आपको दिखा देते हैं ताकि आपको समझ में बढ़िया से आ जाए। इस वाले बॉक्स पे आपको जो है यहाँ पे टाइप कर देना है। यहाँ जो है इस वाले बॉक्स में देखिए पासबुक जैसा आइकन बना हुआ है दोस्तों, उसी पे आपको टच कर देना है और यहाँ पे आप ऊपर में देखेंगे यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए हम पासबुक पे क्लिक जैसे इस तरह से हम किए और यहाँ पे जो है हमारा डाउनलोड का यहाँ पे आइकन आ गया, यहाँ पे तीर वाला, यहाँ देख लीजिए डाउनलोड हो गया। और डाउनलोड जैसे हो जाएगा दोस्तों तो आपको क्या करना है, यह पीडीएफ फाइल है, यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ गया। तो जैसे यहाँ पे ऑप्शन जो आ गया दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है do you want to download transaction. यहाँ जो आप पीडीएफ फाइल है इस तरह से इसको डाउनलोड पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे यहाँ मेरा स्टार्ट हो गया है, देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है ऊपर में। जैसे डाउनलोड होगा यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, इसको खोलना है। तो चलिए मेरा पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो चुका है, इसको हम खोल लेते हैं। इस तरह से आप खोल के बड़े ही आसानी से आप देख सकते हैं। यहाँ देख लीजिए स्टेट बैंक ऑफ india यहाँ पे आ गया और यहाँ पे मेरा अकाउंट नाम आ गया, एड्रेस आ गया, अकाउंट नंबर आ गया और दोस्तों ब्रांच से यानी आ गया कहाँ पे है, किस टाइप का मेरा यानी अकाउंट है। यहाँ पे सेविंग अकाउंट आ गया, यहाँ पे सी I F number आ गया, एफ सी सी कोड आ गया दोस्तों, पूरा चीज़ इसमें जो है मेरा आ गया। तो दोस्तों आई होप आपको video ये अच्छा लगे होंगे तो video को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर मन में आपको कोई कमेंट यानी कि सवाल हो तो आप video के नीचे कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों इसी तरह से नए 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 टेक्नोलॉजी video देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इसके रिलेटेड अगर आपके मन में कोई सवाल हो ज़रूर कमेंट करें, उसका रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों अगले video मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। और दोस्तों इस पीडीएफ फाइल को आप सेव करके रख सकते हैं, बड़े ही आपको काम देगा कभी अगर वक्त पे आपको, क्योंकि YONO S B I YONO S B I का अकाउंट जो है दोस्तों उसमें आपको पासबुक बैंक की तरफ से नहीं मिलता है, इसलिए इसको आपको प्रिंट करवा के रख लें, ये आपको काम में आ जाएगा। तो, तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।